नमस्कार, SILKTV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ विकास कुमार। चुनावी माहौल में प्रदेश पूरी तरह रंग गया है। मतदान की तारीख जैसे जैसे नज़दीक आ रहा है, राजनीतिक तापमान के साथ उम्मीदवारों के दिल की धड़कन भी तेज हो रही है। जैसा कि चुनावी माहौल है, ऐसे में भागलपुर वासियों को रिझाने के लिए भागलपुर का सबसे बड़ा हिमायती बनने की उम्मीदवारों में होड़ लगी है। इसमें कोई शक नहीं है कि बिहार की राजनीति जातीय समीकरण पर टिकी है। भागलपुर में भी सभी पार्टी के उम्मीदवार इस जातीय समीकरण को अपनाने की भरसक कोशिश करेंगे। बहरहाल भागलपुर का जो वर्तमान में राजनीतिक माहौल है, उससे तो यही अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि इस बार मुकाबला घमासान होगा। राजनीति के माहिर खिलाड़ी अजीत शर्मा, एनडीए की ओर से भाजपा के प्रत्याशी रोहित पांडे, लोजपा की ओर से राजेश वर्मा और जाप यानी जन अधिकार पार्टी की ओर से रानी चौबे, इन सभी का भागलपुर से चुनावी मैदान में उतरना और बागी बने लोगों की बगावत ने पूर्वानुमान पर विराम लगा दिया है। चुनावी चर्चा में आज हमारे साथ जाप प्रत्याशी रानी चौबे हैं। रानी चौबे भागलपुर के लिए नया चेहरा नहीं है। रानी चौबे का भागलपुर से पुराना नाता रहा है और आज हमारे साथ हैं। मैम, सबसे पहले तो आपका स्वागत है।
Thank you so much. SILKTV को भी मेरा नमस्कार, आप सभी को बहुत बहुत, मैं आप लोगों को बोलूँगी कि आप लोगों को शुभकामनाएं।
मैम, ये अचानक से भागलपुर से राजनीति मैदान में उतरने का फैसला?
देखिए, मैं एक चीज़ बताती हूँ, जब एक ऑफिसर आती है राजनीति में तो उसका कोई शौक नहीं होता है कि मैं नेत्री बनूँ, क्योंकि एक ऑफिसर अपने आप में रुतबे में रहती है। आप बोल सकते हो कि हमारा वर्किंग कल्चर अलग है, हमारी थॉट अलग है, हम, हम बिल्कुल इंजीनियरिंग सोचते हैं, हम बिल्कुल, हमारा क्लियर है विज़न कि हमें करना क्या है, क्योंकि हमें एक टारगेट होता है कि हमें ये करना है। अगर हम दो महीने के लिए किसी भी ज़िला में जाते हैं तो दो महीने में हमें ये काम निपटा के अच्छे से अपना नाम कमा के निकल जाना है। तो एक नेत्री मुझे भागलपुर ने बनाया। जब मैं भागलपुर में आई तो एक चैलेंज एक्सेप्ट करके आई थी। लोगों ने कहा था कि दंगों का शहर है। मैंने बोला कि मैं उस शहर को इतना जोड़ दूंगी और इतना प्यार बना दूंगी और इतना अच्छा कर दूंगी कि दंगों के शहर से ये नामो निशान मिट जाएगा, एक हिस्ट्री बनेगी कि शायद कोई महिला आई, शायद कोई, मैं तो लड़की थी उस टाइम, छब्बीस सत्ताईस साल मेरी उम्र थी उस time, and I was really happy कि इस शहर ने मुझे बहुत सम्मान दिया, इस शहर ने मुझे नेत्री तो बनाया, लेकिन रानी चौबे भी आज जो नाम है वो इस शहर ने ही दिया है मुझे।
तो मैम, बात यहाँ पर यह, यह आती है कि जिस शहर ने आपको पहचान दिया, जिस शहर के लोगों ने आपको प्यार दिया और कुछ समय के लिए फिर कुछ सालों के लिए आप शहर छोड़कर चली गईं, हालांकि आपका आना जाना लगा रहा, लेकिन फिर अचानक से जब राजनीति का माहौल शुरू हुआ, जब जो है चुनाव, बिहार विधानसभा का चुनाव का समय आया, तो फिर आपका भागलपुर की याद आई आपको, तो कितना इसमें सियासी लोभ छुपा है?
नो, आई अंडरस्टैंड मेरे से ये क्वेश्चंस होंगे and you should ask, because मैं चाहती हूँ कि मैं इन आंसर्स का जवाब, क्वेश्चंस का जवाब दूँ।
मेरे साथ यूँ हुआ कि 2013 में मैंने एंट्री मारी और लोगों ने कहा कि she is very much glamorous. एक लड़की को उन्होंने दूसरे तरीके से प्रिटेंड किया बिकॉज मैं बाहर रही थी, दिल्ली रही थी, मुंबई रही थी, हर जगह मैंने काम किया था। तो I was a corporate girl, मैं एक कॉर्पोरेट गर्ल थी जो कि आई थी शहर को कुछ करने। और एक मैं चैलेंजिंग नेचर तो मेरा था ही, चूँकि मैं पंद्रह सालों से मैं एक समाज सेविका के रूप में भी जानी गई हूँ। पटना में भी मैंने बहुत काम किया है महिलाओं के लिए। तो लोगों के अंदर आया कि शी बहुत अच्छी हैं, बहुत ये हैं, मे बी पता नहीं क्या क्या लोगों ने सोचा कि आई हैं, पता नहीं क्या होगा। लेकिन इतना प्यार मिला यहाँ के चैम्बर ऑफ कॉमर्स हो, यहाँ के मारवाड़ी समाज हो, यहाँ के सब वर्ग के, यहाँ के मुस्लिम भाइयों ने, चंपानगर ने, नाथनगर ने, सबने एक वैल्यू दिया, मुझे रानी चौबे बनाया। लोगों ने पूछा कि आप अचानक से यू टर्न मारी और अचानक से आ गई, तो मैं सच बोलती हूँ कि और दिल से बोलती हूँ आज ये बात कि मेरा कार्यकाल लोगों ने देखा है, नेत्री तो लोगों ने बनाया मुझे। मैं आई थी एक ऑफिसर की तरह कि मैं इस शहर को रोशनी दूंगी, नो डाउट मैंने रोशनी दी। इस बात को मैं फ़ख्र से बोल सकती हूँ कि जिनके कनेक्शन नहीं थे उन गरीबों के मैंने कनेक्शन दिए हैं। जितने बड़े लोग हैं, जो भी लोग हैं, जिनके हॉस्पिटल्स हैं, जिनके जिनके यहाँ ट्रांसफार्मर नहीं थे, मैंने फ्री ऑफ कॉस्ट लगाए। जबकि आपको मैं बता दूँ कि बिजली डिपार्टमेंट एक ऐसा डिपार्टमेंट है जहाँ पे आप निकलते हो तो करोड़ों की संपत्ति बना के निकलते हो। जब मैं निकली तो मेरे अकाउंट में मेरी लास्ट सैलरी का भी पैसा कट चुका था। मैं पीएफ वगैरह का वेट कर रही थी कि काश मैं पीएफ निकाल सकूं, ये स्थिति थी मेरी। लेकिन लोगों को लगता था हमेशा कि बिजली में है तो ये हो। कोई एक बंदा मुझे कह नहीं सकता है कि मैंने एक पैकेट मिठाई भी कभी किसी का खाया होगा, कोई नहीं, एक नहीं, पूरे हिंदुस्तान में। मैं इतनी क्लीन चिट रूप से निकली, इस बात की तकलीफ बहुत लोगों को हुई, यहाँ के सो कॉल्ड नेताओं को हुई। और स्थिति ये आई कि मैं तो काम कर रही थी, मैं काम में लीन थी। मैंने भागलपुर, कहलगांव, नाथनगर, टाउन, पिरपैती सब में बिजली दी। और आज ये अंजाम है कि 6 से 22 घंटे बिजली है। लोग मुझे सम्मान की नज़र से इसलिए नहीं देखते हैं कि रानी चौबे एक अच्छी महिला है या फिर ये, लोग मुझे मेरे काम से जाने गए। ये तो भगवान की कृपा रही कि मैं ठीक थी, अच्छी थी, अच्छे मन से थी, दिल से मैंने काम किया। लेकिन मेरे काम को देखा गया। बहुत सारे ऑफिसर्स आए भागलपुर में, कुछ लोगों ने बहुत अच्छा किया, लेकिन मैंने हिस्ट्री बनाई, मैंने बनाया, मैंने, मेरे लिए लोगों ने बोला कि आप इतिहासों में जानी जाएंगी भागलपुर के, भागलपुर हमेशा ऋणी रहेगा आपके। मैंने बोला ऋणी मत रहो आप, ये मेरा काम था, मैं एक ऑफिसर बनी, लेकिन I was just an a media media प्रभारी। मेरा काम था चिकनी चुपड़ी बातें करके अपनी कंपनी की पॉलिश मारना, बस एक चैम्बर में बैठ के, एसी कमरे में बैठ के काम करना। लेकिन मैंने यहाँ आते ही एक हज़ार लोगों को एम्प्लॉई बनाया, कंपनी में एम्प्लॉयमेंट दी, और बहुत सारे ऐसे वर्ग के लोग हैं जो 50-50 रेशियो में मैंने बांटा, आधा मुसलमान आधा हिंदू। मैंने पहले वहीं से जाति समीकरण को तोड़ना शुरू किया।
इस इस सवाल पर हम लौटेंगे, लेकिन उससे पहले मैम एक सवाल होगा कि वर्तमान का जो राजनीति परिदृश्य है, जहां आप कह सकते हैं कि राजनीति के माहिर खिलाड़ी वर्तमान विधायक, नगर विधायक अजीत शर्मा और उसके बावजूद एनडीए की ओर से भाजपा के प्रत्याशी रोहित पांडे, और राजेश वर्मा और भी कई बागी तेवर अपनाने वाले होंगे, उन सबों के बीच खुद को कहाँ पर देखती हैं?
देखिए, मैं एक चीज़ बोलती हूँ, रानी चौबे कोई नई लड़की नहीं है कि अचानक से आई और अपने आप को वोट मांगने लगी। मैं एक ही बात बोलती हूँ, बहुत दुर्भाग्य होगा इस भागलपुर का, बहुत दुर्भाग्य होगा कि मैं अगर यहाँ से चली गई। मैं बहुत सारा सुख छोड़ के आई हूँ। नगर विकास की ऐसी नौकरी होती है जहाँ पे एम पी एम एल ए तो आपसे आके रिक्वेस्ट करते हैं कि मैडम ये काम करा दीजिए। आप समझिए, उन सारे ब्यूरोक्रेट्स के बीच में हम चाहें तो कुछ भी कर सकते हैं पूरे बिहार में। उस जगह को जब छोड़ के रानी चौबे यहाँ आई है, यहाँ के जैन मंदिर के लिए काम कर रही है, यहाँ के जैन मंदिर को दिलाया, नाले का पूरा मैंने पास करवाया मंत्री जी से लग के, तो इन चीज़ों का मुझे लगता है कि मेरा भागलपुर मुझे सम्मान देगा। और इस बेटी के झोली में वोट छोड़ दीजिए, प्यार समर्पण से मुझे वोट मिलेगा। और वह अगर ईश्वर ने चाहा और मेरे भागलपुर ने सच में मेरी भागलपुर का अगर किस्मत खराब नहीं रहा तो बहुत मैं, मैं जमानत जब्त करवाऊंगी लोगों की।
चलिए, ये तो खैर समय बताएगा, ये तो भविष्य के घर में बातें हैं।
हाँ बिल्कुल, एग्जैक्टली, बट कॉन्फिडेंस हमेशा बी पॉजिटिव, I always.
बिल्कुल, ओके मैम, मैं सवाल यहाँ पर जो है वर्तमान की जो राजनीति है और हमारी जो चर्चा है इससे थोड़ा सा हटकर होगा कि आपका जो है कार्यकाल जब रहा, जब आपका भागलपुर शहर आना हुआ था तो नगर निगम से आपका जो है आना जाना लगाव बना रहता था, तो इससे हम यह जानना चाहेंगे, हाँ <laughs> इससे हम यह जानना चाहेंगे कि आखिर आज स्मार्ट सिटी में हमारा शहर यानी भागलपुर, हमारा शहर आपका शहर शामिल हो गया है सूची में, लेकिन ज़मीनी स्तर पर कितना काम हुआ है, कितना स्मार्ट हुआ है, सभी इसके सामने है, तो कहीं ना कहीं कहाँ पर रुका है ये मामला?
मजबूरी थी। देखिए, पहले तो मैं एक चीज़ आपको बता दूं कि जब स्मार्ट सिटी का पैसा आया तो सबको पता है, मैं स्मार्ट सिटी की एडवाइजरी हूँ। दो मीटिंग्स में मैं आई, तीसरे मीटिंग में मेरा मन नहीं किया आने का, मुझे तकलीफ़ हुई बिकॉज ये खाली पीली झूठ मूठ का ड्रामा करते हैं, पीपीटी में टाइम वेस्ट करते हैं और मुझे भी पटना से आना पड़ता था, तो मुझे बहुत शर्म आई कि ऐसी स्थिति जहाँ पैसा लौट रहा है, मतलब वहाँ के सो कॉल्ड नेता जो उस नगर निगम में जो लोग बैठते हैं वो अनुभवी नहीं है। मैंने यही बोला कि अनुभवी होते तो स्मार्ट सिटी का पैसा अगर आता, सारी चीज़ों को पढ़ते, चीज़ों को काउंटर करते हैं। आंदोलन करना तो दूसरी चीज़ होती है, मैं आंदोलन के रूप में बात नहीं करती हूँ। मैं कहती हूँ कि जब अगर भागलपुर में इतना अच्छा स्मार्ट सिटी आया और भागलपुर उसको आगे बढ़ा सकता था, इतनी बड़ी बड़ी कंपनी आई जिसमें बहुत सारी कंपनियां लौट गई स्मार्ट सिटी से, वो क्यों लौटी मैं बता रही हूँ। मेरी भी इंटरनल डिस्कशन होती थी जब मैं विभाग में बैठती थी, सब कहता था मैम भागलपुर मैं नहीं जाऊँगा। मैंने बोला क्यों? तो नहीं मैम छोड़ दीजिए, एक्चुअली क्या है ना कि वहाँ पर कमीशन खोरी बहुत ज़्यादा है, टेबल टू टेबल लेने की जो आदत है ना इनकी, इनको एक को नहीं चाहिए, इनको सबको चाहिए। आपको अगर 25% खाना है जेन्युइन, अगर मान लो 2% 3% मिल रहा है, 5000 करोड़ का अगर 2% हो जाए तो बहुत पैसे हैं, ज़िंदगी निकल जाएगी, ठीक है। अरे शर्म करो, कम से कम खाना है तो उतना ही खाओ, तुम 75% खाते हो और नहीं मिलता है तो कंपनी को गाली दे के भगवाते हो। तो यही रीज़न है, अच्छी कंपनियां यहाँ टिक नहीं पाई।
आप देख लो भोलानाथ पुल के बगल से भी जो नाला है उसमें अगर आज मैं देख रही थी, मैं लाइव भी आई थी उसके लिए, उसमें अगर गिर जाओ तो फिर कोई बच्चा चिल्लाएगा भी नहीं, वो तो सीधे मर जाएगा अंदर। ये स्थिति कर दी है इन नेताओं ने। पाँच साल रहते हैं, शर्म नहीं आती है इनको। मतलब थूकती हूँ मैं इन नेताओं पे कि भागलपुर को बर्बाद करके रख दिया। मैं सब पे थूकती हूँ, जो जो लोग भागलपुर के का नेतृत्व किए मैं सब पे थूकती हूँ। स्थिति इतनी बिगाड़ दी है।
भागलपुर शहर ने ना जाने कितने विधायक और कितने सांसदों को जन्म दिया है। यहाँ से लोग सांसद विधायक बनकर दिल्ली तक का सफ़र तय किए हैं, लेकिन बरसों से उपेक्षित रहा भागलपुर शहर आज भी उपेक्षित है। और यहाँ की जो बरसों से समस्या है, भोलानाथ पुल, जाम की समस्या, हवाई सेवा और भी कई तरह की समस्याएं धरी की धरी हैं। इसका कारण क्या हो सकता है?
बस इन नेताओं की घूसखोरी, इनको पैसे चाहिए, दलाल होते हैं ये लोग, इनको चाहिए कि भैया सिस्टम में जितना पैसा आ रहा है मुझे भी पहुंच जाए। आप गौर कर लो, सिर्फ सिर्फ एक चीज़ गौर कर लो, वैसा कौन नेता है जो ज़मीनी स्तर पे चलता है जिसकी बिल्डिंगें नहीं पिटी हैं एमएलए, एमपी और नगर निगम में जाने के बाद? आप देख लो, एक से दो बिल्डिंग, दो से तीन बिल्डिंग, बिजनेस बढ़ रहा है, बहुत कुछ बढ़ रहा है। आप गौर करो, यही भागलपुर के बेटे हैं। अरे मैं तो बक्सर की लड़की थी, मुझे दर्द था इस शहर के लिए कि मैं दौड़ के आई हूँ, क्योंकि इतना सम्मान मिला। अरे तुम्हें तो जन्म दिया है इस शहर ने, मैंने यही बोला सबको कि एक मात्र माँ जन्म देने वाली होती है, दूसरी पालने वाली होती है। इस शहर ने मुझे पाला है, इस शहर ने मुझे रानी चौबे बनाया है, तो मैं इस शहर का ऋण तो चुकाऊंगी। और आज अगर मुझे कुछ भी होता है, मैं देखिए मैं बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस होकर नहीं बोल रही हूँ कि मैं जीतूंगी ही, नहीं जीतूंगी तो दुर्भाग्य रहेगा भागलपुर का। जीती तो एक दो साल के विकास के अंदर मैं एक चैलेंज देती हूँ, मैं हर चैनल टीवी पे यही बोल रही हूँ कि दो साल के अंदर मैंने इनके तीस साल के कार्यकाल को नहीं पूरा कर दिया तो मैं रिज़ाइन करूँगी और अपने आगे वाले लोगों को समय दूंगी।
बात समय की आती, समय सीमा की आती है और विकास की बात होती है तो एक वर्तमान के जो सांसद हैं उन्होंने भी कहा था कि जीतने के बाद 90 दिन में जो है एन एच एट्टी का निर्माण होगा, और आज तक भी वो एन एच एट्टी की दुर्दशा शायद मेरे ख्याल से ऐसी स्थिति है।
देखिए जन जनता की प्रॉब्लम है यहाँ, मैं बोलती हूँ यहाँ पे थोड़ी सी सोच की ज़रूरत है। हम जाति पाति सबसे इस बार उठ के वोट करें करें। इस बार मुझे मौका दे लो। ये नब्बे दिन मांगते हैं ना, ये बोलते हैं कि नब्बे दिन और पाँच साल नहीं करते हैं, मुझ पर दो साल तो भरोसा कर सकते हैं। मुझे जूते की माला पहना के यहीं से आप भेज देना, मैं बोलती हूँ अगर मैं विकास नहीं कर पाई तो। आप सांसद, MLA, MP, mayor, deputy mayor या जो भी सो कॉल्ड नेता आप वैसे चुनते हो जिनको जानकारी नहीं है। I told you just now they don't know engineering. इनको पता नहीं है कि ड्रेनेज अगर काम है तो कोई कंपनी आके गलत काट रही है तो उसको सही कैसे करना है, सिस्टम नहीं है। करोड़ रुपए जहां नहीं पचास लाख में काम हो सकता है वहां करोड़ रुपए ये लगाते हैं क्योंकि उनको कमीशन खाना होता है।
जनता की ये प्रॉब्लम है कि लोगों को बेवकूफ़ इतना बनाया है इन लोगों ने, इमोशनल। अभी क्या होगा, अभी सब जाएंगे, भैया इस बार हम आपके एकदम ऋणी हो जाएंगे, पैर छुएंगे, उसके बाद तो ये अपनी मर्सिडीज और गाड़ी पे दिखेंगे, काय को आपका वोट जीतने के बाद ये वापस आए। मैं तो रोड रोड घूमी हूँ और मैं घूमूंगी। मैंने अपनी स्थिति बिगाड़ ली, मेरा पैर डैमेज हो गया, आपको मैं बता रही हूँ, मुझे कार्टिलेज का इशू आने लगा है यही दौड़ने के कारण। पूरे बिहार के लिए काम किया, भागलपुर में बिजली के दौरान मैं पागलों की तरह काम करती थी, क्योंकि एक मिशन था मेरे अंदर, मुझे लोगों की सेवा करनी थी। मुझे ना कोई नेता बनना है ना कोई ऑफिसर बनना है, मुझे सेवा करना है और शुरू से मैंने किया है।
मैम, आपको यानी रानी चौबे को लोग किन कार्यों की बदौलत वोट करें? वो यहाँ बिजली के कार्यालय में पद पदस्थापित थी, इसलिए शहर को बिजली देने का काम किया, इसलिए वो ग्लैमरस हैं या इसलिए?
देखिए, ग्लैमरस मुझे गॉड गिफ्टेड है, मेरी माँ की देन है कि मैं इतनी अच्छी हूँ, कि मेरी माँ अच्छी है। सारी, सारी आज ये जवानी ढल जाएगी मेरी, मैं बूढ़ी हो जाऊंगी, कल झुर्रियाँ पड़ जाएंगी, मेरा कार्य याद रहेगा लोगों को। आज रानी चौबे को बिजली के लिए जाना जाता है सिर्फ इसलिए क्योंकि रानी चौबे में अलग पहचान दी। मेरे से ऊपर मेरे सीईओ थे, मेरे एक रैंक ऊपर थे सीईओ। आज उन लोगों को क्यों नहीं याद किया जाता है, इसका रीज़न आज क्यों ये सारी चीज़ें धुंधली हो गई? क्योंकि रानी चौबे ने अपना 24 घंटा दिया है। मैं आपको खुल के बता रही हूँ कि जब मेरी छोटी, मेरी एकदम छोटी छोटी बच्चियाँ थी, मतलब इतनी छोटी छोटी दोनों बच्चियाँ, दोनों को मैं रूम में बंद करके जाती थी। टू बी एच का घर लिया था मैंने, मेरे पास उतने पैसे नहीं होते थे कि मैं दस हज़ार की मेड रखूँ। आज मैं उतना कमाती हूँ कि दस पंद्रह बीस हज़ार का मेड रखती हूँ, लेकिन उस समय नहीं थे। मैं आई थी बहुत दर्द के साथ, मेरे पिता भी नहीं थे कि मैं उस साइड से कोई बहुत मदद लेती, और थोड़ा मेरे साथ मतलब प्रॉब्लम भी था कुछ कि मैं नहीं कह पाती थी किसी को, और चीज़ों को आगे मैं जितना कमज़ोर फील कराऊंगी लोग उतना मुझे कमज़ोर फील करेंगे, क्योंकि मैं महिला थी। तो चीज़ें मैं बोलती नहीं थी, मैं ऑफिस में उतने देर घुटती थी, पूरे फील्ड में जाती थी, तीन तीन कैंप करती थी, और लोगों को पता नहीं था कि मेरी बेटी बंद है रूम में, और वो बेटी अंदर शीशा का टेबल है, बहुत कुछ है, खाना गिरा लेती थी, दिन भर भूखे रहती थी, और रात में एक कोने में डरी भी मिलती थी। उस स्थिति को किसी ने नहीं देखा, वो स्थिति रानी चौबे जानती है, क्योंकि वो बेटी थी, उसको अकेले छोड़ के जा रही हूँ, किसी को बताना भी नहीं है। ये दुर्दशा कर दी थी लोगों ने कि मैं समाज के लिए समर्पित थी और लोग मुझे काउंटर कर रहे थे। तो सोचिए वो कैसा था, ऊपर से कंपनी मुझे काउंटर कर रही थी कि आप जनता के लिए आई हो कि हम लोग के लिए आई हो।
आखिरी सवाल होगा मैम, और कम शब्दों में हम आपका जवाब चाहेंगे कि भागलपुर शहर ने वर्तमान के जो बक्सर केंद्रीय राज्य मंत्री हैं अश्विनी चौबे, उनका कार्यकाल देखा, राष्ट्रीय प्रवक्ता जो भाजपा के हैं शाहनवाज हुसैन, उनका कार्यकाल देखा। मैं लिंग भेद में बिल्कुल भी विश्वास नहीं रखता हूं, लेकिन सवाल ऐसा है कि मुझे पूछना पड़ेगा कि भागलपुर ने विधायकी के तौर पर महिलाओं के हाथ में कभी भी बागडोर नहीं सौंपा है। क्या लगता है एक बार महिलाओं के हाथ में भागलपुर की कमान होनी चाहिए?
देखिए आप, मैं एक चीज़ बोलती हूँ कि अगर आपका कैंडिडेट बहुत स्ट्रांग हो, माननीय पप्पू यादव जी ने मुझ पर विश्वास किया है। जहाँ बाकी पार्टीज़ ने मुझे प्रमोट नहीं किया, पप्पू यादव जी ने मुझे प्रमोट किया। वो और एक दिन में मुझे टिकट मिला है, मैं आपको बता दे रही हूँ। उन्होंने क्षणिक देर नहीं लगाई, मेरा सर्वे हुआ और काफ़ी अच्छा सर्वे हुआ और उन्होंने बोला कि बहन मैं आपको जानता हूँ, आप बिजली में थी भागलपुर में। तो एक विश्वास उनका मुझे कहीं ना कहीं लगा कि नहीं, इस पार्टी ने अगर मुझे विश्वास किया है तो ये विश्वास एक समीकरण बना रहा है। आप गौर कीजिए कि एक ऐसा समीकरण भागलपुर में हुआ है जहां पूरे लोगों का एक सोच आ गई है कि रानी चौबे जीतेगी शायद।
नहीं, जहां तक पप्पू यादव की बात है तो उन्होंने बाढ़ के समय में राजधानी पटना में बेहतर कार्य कराया, इसमें नो डाउट।
कोरोना के समय में, अभी भी पैसे बांटते हैं वो, अभी भी उनके
कोरोना के समय में उन्होंने, हाँ, वो बाढ़ पीड़ितों के बीच हमेशा से बने हैं, इसमें कोई शक नहीं। और ये खासकर भागलपुर में देखा जाए तो इसमें पप्पू यादव जो है आपको कैंडिडेट बना है, तो यहाँ पे मेरा ऐसा मानना है कि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आपकी जो पहचान है, आपने जो यहाँ पर कमाया है उसका फल मिलेगा, क्योंकि पप्पू यादव जी का पटना में, पटना के अलावा और भी कई जिलों में बेहतर कार्य रहा है, इसमें नो डाउट, बट यहाँ के लिए आपका पहचान।
जो दुख में साथ दे वही सब कुछ है, मैं मानती हूँ। और मैं हर दुख में मैं भी रही हूँ और पप्पू भैया भी रहे हैं। तो मैं ये कहूँगी कि एक बार जाति पाति सारी चीज़ों से उठ के आपने इतना समय दिया, सबकी बिल्डिंगें पीटी, मुझे एक टाइम दे बस।
हम लोग मुद्दा से भटक रहे हैं। मैं, मेरा सवाल था कि क्या महिलाओं के हाथ में भागलपुर की कमान सौंपी जाए जो अभी तक
देखिए, मैं बहुत खुश रहती कि भागलपुर की महिला में से कोई एक आगे बढ़ के नॉमिनेशन में आगे बढ़ती। मैं चाह रही थी ये चीज़, दिल से बता रही हूँ कि कोई एक दो महिला ऐसी उठे और एकदम सिंपल महिला उठे, कोई ताम झाम वाली महिला नहीं, वैसी महिला जो पढ़ी लिखी हो, सशक्त हो, घर की गृहिणी कौन हो। बहुत सारे हमारे भागलपुर में ऐसी हैं जो डॉक्टर्स हैं, बहुत सारे फील्ड से आती हैं, जो पढ़ी लिखी हैं, बहुत सारी महिलाएं हैं जिनको सिर्फ निकालना बाकी है, उनमें बहुत है, सिर्फ ग्रूम करना है थोड़ा सा। तो मैं चाहती थी कि कोई महिला आए, और आज से नहीं, मैं बहुत पहले से चाह रही थी, लेकिन चूंकि दुर्भाग्य रहा कि नहीं आई, मुझे आना था। देखिए आगे।
और अंतिम सवाल, और मैं सभी जो भी हमारे साथ चर्चा में शामिल होते हैं राजनीति पार्टी के नेता उम्मीदवार, मैं उनको एक, उनसे एक मेरा सवाल रहता है, और सवाल यह रहता है कि आप जो है जिस क्षेत्र के आप उम्मीदवार हैं वहाँ की जनता से आप क्या कहना चाहेंगे, क्या अपील करना चाहेंगे। ऐसा हम इसलिए कहते हैं ताकि जो उम्मीदवार हैं उनकी क्या मंशा है, वो किस सोच के साथ वो मैदान में उतरे हैं, तो ये शायद जनता को पता चले। और वो आज आखिरी सवाल आपसे भी होगा कि भागलपुर से आप उम्मीदवारी मैदान में हैं, जाप जन अधिकार पार्टी के तरफ से, तो भागलपुर की जनता से क्या अपील रहेगी, क्या कहना चाहेंगे?
मैं हाथ जोड़ कर बोलूँगी और आप समझिए तो नेता लोग हाथ जोड़ते हैं, मैं पैर भी पड़ते हैं, मैं पूरी ज़िंदगी आपकी ऋणी रहूँगी। मुझ पर एक विश्वास कीजिए। और मैं सिर्फ बोल नहीं रही हूँ, मेरे इस इंटरव्यू को आप मुझे दो साल बाद चला के दिखाइएगा। अगर आपको अफसोस हो मुझ पर तो आप मुझे जूते की माला पहना के, मैं बोलती हूँ कि इस बार लोगों को पहनाना चाहिए जिन लोगों ने काम नहीं किया, तो आप मुझे जूते की माला पहनाइएगा, मुझसे एक एग्रीमेंट कराइए कि दो साल के अंदर भागलपुर में विकास क्या दिखेगा, क्या रोजगार नहीं आएगा या कुछ नहीं आएगा। आप देखिएगा आर्थिक स्थिति आपकी इतनी तेज़ी से बढ़ेगी, मैं वादा करती हूँ आपको। और एक बार विश्वास करें जाति पाति चीज़ों से उठ के, क्योंकि आपने देख लिया कि आपने सबको वोट दिया, लेकिन यहाँ जाति समीकरण पे स्थिति क्या बनी। आपका भविष्य, आपके पाँच साल बच्चे, कल हॉस्पिटल की स्थिति खराब है, शिक्षा की स्थिति खराब है। एक फाइटर लेडी या फाइटर बंदा चाहिए था यहाँ, ऐसा फाइटर जिसमें ये क्षमता हो कि वो किसी को भी काउंटर कर सके, वो अपनी जान की परवाह किए बिना। ये स्थिति ना बने, आप लोगों से बहुत ही निवेदन, और मुझे विश्वास है कि आप लोग मुझे उस जगह पे बैठाइएगा। मैं ज़िंदगी भर आपकी आभारी रहूँगी, ज़िंदगी भर।
मैम बहुत बहुत शुक्रिया आपका बातचीत के लिए और मेरी शुभकामनाएं आगे की जर्नी के लिए।
Thank you.
हमारे साथ जो है रानी चौबे थी, ये जाप यानी जन अधिकार पार्टी की तरफ से भागलपुर में चुनावी मैदान में उतरी हैं और इस कैची छाप है इनका।
कैची छाप।
और मैं भी चाहूँगा कि आप जो है लोकतंत्र के इस महापर्व में अपनी भागीदारी निभाएं, अपनी हिस्सेदारी निभाएं, अपने नज़दीकी मतदान केंद्र पर जाकर मतों का प्रयोग करें। हालांकि कोरोना का काल चल रहा है तो विशेष सावधानी भी बरतना जरूरी है। मैम बहुत बहुत एक बार फिर शुक्रिया आपका बातचीत के लिए।